Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NTA ने नीट की प्रोविजनल आंसर की जारी कर दी है, यानी कि एक्सपर्ट टीम द्वारा रिव्यू करने के बाद में ये आंसर की जारी की गई है। आपको पता है ये 6 जून 23 तक आंसर की चैलेंज का टाइम दिया गया था। उसके बाद एक्सपर्ट टीम ने इनको रिव्यू किया है और रिव्यू करने के बाद में ये प्रोविजनल आंसर की जारी कर दी है। इसमें एक फिजिक्स का क्वेश्चन था रेशियो ऑफ रेडियस का, वो सभी कैंडिडेट को उसके बोनस मार्क्स मिले हैं। बोनस मार्क्स की मैं आपको यहां पर रूल्स बता देता हूं कि बोनस मार्क्स सभी कैंडिडेट्स को मिलेंगे इसके, चाहे किसी ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है या नहीं किया है, सभी कैंडिडेट्स को इसके बोनस मार्क्स मिलेंगे जो फिजिक्स का रेशियो ऑफ रेडियस का क्वेश्चन है। जिन कैंडिडेट ने रॉन्ग किया है उसको भी मिलेगा 4 मार्क्स, जिसने सही किया है उन्होंने तो ऑलरेडी अपने 4 मार्क्स जोड़ दिए होंगे, और जिन्होंने अटेम्प्ट नहीं किया है उनको भी 4 मार्क्स मिलेंगे यहां पर। तो उन कैंडिडेट को 4 मार्क्स का फायदा होगा यहां पर जिन्होंने अटेम्प्ट नहीं किया था। उन कैंडिडेट को 5 मार्क्स का यहां पर फायदा होगा जो जिन्होंने आंसर की से स्कोर कैलकुलेट किया था, 5 मार्क्स का फायदा होगा। जिन्होंने अपना एक माइनस मार्क्स इसमें कैलकुलेट किया था उनको भी 4 मिलेंगे और एक उन्होंने नेगेटिव किया जोड़ा होगा तो 5 मार्क्स उनको मिलेंगे, और जिनका पहले सही था उन्होंने तो 4 मार्क्स पहले जोड़ ही लिए होंगे। तो बोनस में उन कैंडिडेट्स को फायदा होगा जिन्होंने ये अटेम्प्ट नहीं किया है और रॉन्ग किया है, और जिन्होंने सही पहले ही सही किया था उन्होंने तो पहले अपने 4 मार्क्स जोड़ ही लिए होंगे। अब बात करते हैं बायोलॉजी के क्वेश्चन की, जिसमें स्टेप्स ऑफ डीएनए है। वो क्वेश्चन के 2 ऑप्शन NTA ने माने हैं यहां पर। तो ये क्वेश्चन बायोटेक का क्वेश्चन था, 2 ऑप्शन माने हैं, तो जाहिर सी बात है कि उन्हीं कैंडिडेट्स को ये मार्क्स मिलेंगे जिन्होंने ये दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन दिया है, उन्हीं को ये मार्क्स मिलेंगे। दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन दिया है जो NTA ने करेक्ट माना है, उन्हीं को ये 4 मार्क्स मिलेंगे। बाकी जिन्होंने रॉन्ग किया है उनका -1 मार्क्स इसमें कटेगा। इन दोनों आंसर के अलावा जिन्होंने रॉन्ग किया है तो वो कट जाएगा। मैं आपको यहां पर कोड वाइज बता देता हूं कि कौन से क्वेश्चन का बोनस मिलेगा और कौन से क्वेश्चन के 2 ऑप्शन मिलेंगे। तो सबसे पहले हम E1 code की बात कर लेते हैं। तो E1 code के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन नंबर 2 बोनस मिलेगा, सभी को 4 मार्क्स मिलेंगे। और जो 150 क्वेश्चन है उसका 1 और 3 ऑप्शन करेक्ट है। यहां पर जो बी लिखा है उसका 1 एंड 3 ऑप्शन करेक्ट है, ई लिखा है उसका 2 और 4 करेक्ट है। अब F1 का क्वेश्चन नंबर 1 बोनस मिलेगा, सभी को 4 मार्क्स मिलेंगे। इसके बाद 150 में 2 और 4 करेक्ट ऑप्शन है। G1 का क्वेश्चन नंबर 12 है, बोनस मिलेगा, 146 में 2 और 4 करेक्ट है। H1 का क्वेश्चन नंबर 1 बोनस मिलेगा, 148 क्वेश्चन में 1 और 3 करेक्ट है।
E2 का क्वेश्चन नंबर 30 बोनस मिलेगा, 142 में 1 और 3 करेक्ट है। F2 का क्वेश्चन नंबर 12 बोनस मिलेगा, 146 में 2 और 4 करेक्ट है। G2 का क्वेश्चन नंबर 34 बोनस मिलेगा, 146 2 और 4 करेक्ट है। H2 का क्वेश्चन नंबर 1 बोनस मिलेगा, 147 1 और 3 करेक्ट है। E3 question paper के कोड में क्वेश्चन नंबर 35 बोनस मिलेगा, 139 का 1 और 3 ऑप्शन करेक्ट है। F3 में क्वेश्चन नंबर 17 बोनस मिलेगा, 142 और 4 करेक्ट है। G3 में क्वेश्चन नंबर 28 बोनस मिलेगा, 149 का 2 और 4 करेक्ट है। H3 में क्वेश्चन नंबर 26 बोनस मिलेगा, 145 का 1 3 करेक्ट है। E4 में क्वेश्चन नंबर 22 बोनस मिलेगा और इसमें 142 के 1 और 3 ऑप्शन करेक्ट है। F4 का क्वेश्चन नंबर 32 बोनस मिलेगा, 140 में 2 और 4 करेक्ट है इसमें। इसके बाद में F4 का क्वेश्चन नंबर 32 बोनस मिलेगा, 142 और 4 करेक्ट है। G4 का क्वेश्चन नंबर 3 बोनस मिलेगा, 142 में 2 और 4 करेक्ट है। H4 का क्वेश्चन नंबर 16 बोनस मिलेगा, 137 में 1 और 3 ऑप्शन करेक्ट है। इसी प्रकार से F5 की बात कर लेते हैं, सॉरी E5 की बात करें, E5 में क्वेश्चन नंबर 32 बोनस मिलेगा, 144 के 1 और 3 ऑप्शन करेक्ट है। F5 question paper का जो कोड है क्वेश्चन नंबर 17 बोनस मिलेगा, 141 के 2 और 4 करेक्ट है। G5 का क्वेश्चन नंबर 29 बोनस मिलेगा, 143 के 2 और ऑप्शन करेक्ट है, 2 और 4 ऑप्शन करेक्ट है। H5 का क्वेश्चन नंबर 9 बोनस मिलेगा, 140 का 1 और 3 ऑप्शन करेक्ट है। E6 का क्वेश्चन नंबर 32 बोनस मिलेगा, 146 का 1 और 3 ऑप्शन करेक्ट है। F6 का क्वेश्चन नंबर 5 बोनस मिलेगा, 145 का 2 और 4 करेक्शन करेक्ट है। इसके बाद में अगर हम बात करें G6 की, तो G6 का क्वेश्चन नंबर 32 बोनस मिलेगा, 141 का 2 और 4 करेक्ट है। H6 का क्वेश्चन नंबर 8 बोनस जाएगा और 142 के 1 और 3 ऑप्शन करेक्ट हैं। तो ये कोड वाइज है, ये कोड वाइज मैंने आपको बता दिया है, दो क्वेश्चन का कोड वाइज बता दिया है कि एक फिजिक्स का क्वेश्चन है वो बोनस मिलेगा और दूसरा जो है वो दो ऑप्शन है एक ही क्वेश्चन के। अब जो मणिपुर स्टेट का एग्जाम हुआ था 6 जून को, उसकी ओमार और आंसर सीट रिलीज हो चुकी है। ये उन कैंडिडेट्स के लॉगिन में अवेलेबल है जिन्होंने मणिपुर का 6 जून को एग्जाम दिया था। तो ये एग्जाम दिया था तो ये 12 जून तक 12 जून तक शाम 4 बजे तक चैलेंज कर सकते हैं ओएमआर सीट को और रिस्पॉन्स सीट को। ओएमआर सीट को और आंसर की को चैलेंज कर सकते हैं 12 जून 23 शाम 4 बजे तक। तो ये जानकारी थी आंसर की के बारे में। अगर counseling के बारे में आप और जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के बारे में ये बुक अवेलेबल है। इसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें चॉइस लिस्ट दी गई है 2023 के लिए, category wise, college wise cut off दी गई है और स्टेट की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। बॉन्ड की डिटेल दी गई है, प्रीवियस ईयर की 4 इयर्स की कट ऑफ दी गई है, counseling प्रोसेस को अच्छी तरह समझाया गया है। स्टेट की बुक में जो private कॉलेजेस हैं, ओपन स्टेट हैं, कौन से स्टेट में admission ले सकते हैं आप, किसकी प्रीवियस ईयर की कितनी कट ऑफ रही थी, इसके बाद में किसकी कितनी fees है, ये सारा सब कुछ समझाया गया है। ayush और वेटनरी के बारे में भी समझाया गया है। तो मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।